सब्सक्राइब करो चैनल टेक्निक मास्टर को और बेल आइकोन दबाओ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब के बारे में चलिए शुरू करते हैं जैसे की दोस्तों हम बात करें थी साव में MIA 3 स्मार्ट फोन के बारे में इसकी स्पेसिफिकेशन के अनुसार इसके डिस्पले के अगर बात करें तो 6 एंचेस फूल एजडी इसकी डिस्पले है और रिजोलेशन होगा 1080 by 260 जोके 18 by no aspect ratio वाला होगा इस स्मार्ट फोन में प्रोसेसर के अगर बात करें तो Qualcomm 5G chipset होने वाला है इस स्मार्ट फोन 2GB RAM variant में आने वाला है 6GB और 8GB इसमें इंटर्नली स्टोरेज की बात करें तो 128GB और 256GB होने वाली है अब बात करते हैं इस स्मार्ट फोन में सबसी main features की वो है इसका camera इसमें एक नहीं, दो नहीं, तीन rear cameras आपको मिल जाएंगे इसमें rear cameras होने वाला है 16MP, 20MP वे 5MP with flashlight स्मार्ट फोन में selfie और video calling के लिए dual camera दिया गया है जो की 12MP वे 8MP का होगा और अब बात करते हैं स्मार्ट फोन में networking की तो hybrid dual sim slot होगा जो की 4G वे 5G के साथ आएगा connectivity की अगर बात करें तो इस स्मार्ट फोन में 4G, 5G, Wi-Fi, Wi-Fi, Direct, Hot Sport, Bluetooth और GPS जैसे features इसमें मिल जाएंगे इस स्मार्ट फोन में fingerprint scanner डिस्पले के नीचे दी गई है और इसमें android version 9.0 होगा इस स्मार्ट फोन की body structure के अगर बात करें तो यह स्मार्ट फोन उपर से और नीचे से पतला होगा जिसमें corning gorilla glass का protection होगा तो इस स्मार्ट फोन में 36 mAh की battery होने वाली है जो full charging support करती है जो की non remove available होगी वे लाइ polymer की होगी और अब बात करतें इस स्मार्ट फोन की केमत वे release date के बारे में तो इस स्मार्ट फोन 2019 तक market में आ जाएगा और इसके केमर लगबग 30,000 रुपे होगी अब इसी के साथ दोस्तों आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आये होगा इसके लिए इसको लाइक केजिए शेयर केजिए और चैनल को सब्सक्राइब केजिए जेहिं बंदे मात्रा